हमें एक स्फेरिकल बॉल गिवन है जिसका डायमीटर है 28 सेंटीमीटर। इसको हम कुछ ऐसे मान लेते हैं। हमें बताना है amount of water displaced by this ball, यानी अगर इस बॉल को मैं पानी में फेंकूं तो कितना पानी बाहर आता है, हमें वो बताना है। अब यहाँ पे अमाउंट ऑफ वाटर डिस्प्लेस्ड होगा इस स्फीयर का वॉल्यूम, और स्फीयर के वॉल्यूम के लिए मेरे को रेडियस पता होना चाहिए। रेडियस होगा डायमीटर बाई टू, यानी 28 बाई टू, फोर्टीन सेंटीमीटर। तो अमाउंट ऑफ वाटर डिस्प्लेस्ड होगा वॉल्यूम ऑफ स्फीयर, यानी four by three pi r cube. मैं यहाँ पाई और आर की वैल्यू पुट करता हूँ, ये कुछ ऐसे आ जाएगा। यहाँ सेवन और फोर्टीन कैंसिल आउट होगा, टू बचेगा। इसको हम सॉल्व करें तो ये वैल्यू मेरी कुछ ऐसे आती है। इसको मैं डेसिमल में लिखूं तो ये आएगा one one four nine eight point six six centimetre cube.